नमस्कार, VKB NEWS के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आज आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। उप मुख्यमंत्री अजीत पवार से संबंधित कंपनियों पर इनकम टैक्स विभाग की छापेमारी को लेकर महाराष्ट्र सरकार फिर केंद्र पर बिफरी है। उसका कहना है कि राजनीतिक बदले की भावना से इसे अंजाम दिया गया है। उधर मुंबई में नशे से जुड़े खेल का दायरा बढ़ता जा रहा है। गुरुवार को पुलिस की एंटी नारकोटिक्स सेल ने भारी मात्रा में ड्रग्स बरामद किया है। इस बीच उत्तर प्रदेश के लखीमपुर हिंसा के विरोध में महाराष्ट्र में 11 अक्टूबर को बंद का ऐलान किया है। तो सरकारी और निजी संस्थानों के सहयोग से वर्ष 2025 तक मुंबई को पूरी तरह से टीबी मुक्त करने का लक्ष्य भी निर्धारित किया गया है। राजनीति की बात करें तो जिला परिषद के उपचुनाव परिणामों में प्रदेश में राजनीतिक हलचल तेज कर दी गई है। चुनाव नतीजों ने एक तस्वीर साफ कर दी है कि महाविकास अघाड़ी सरकार के घटक दलों को अलग-अलग चुनाव लड़ने में ही भलाई है। प्रदेश की इन पांच बड़ी घटनाओं को अब विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजित पवार से संबंधित कंपनियों पर इनकम टैक्स विभाग की छापेमारी को लेकर महाराष्ट्र सरकार ने केंद्र को निशाने पर लिया है। इस छापेमारी की पुष्टि करते हुए अजित पवार ने कहा कि हाँ, मुझसे संबंधित कंपनियों पर इनकम टैक्स विभाग ने रेड डाली है। आयकर विभाग किसी पर भी छापेमारी करने का अधिकार रखता है। उन्हें शक आने पर वे ऐसी रेड को, ऐसी कार्रवाई को अंजाम देते हैं। मैं नियमित टैक्स भरता हूँ। वित्त मंत्री रहते हुए भी किसी प्रकार से फाइनेंशियल मैनेजमेंट करना है, इस बात को भी मैंने समझा है। कोई भी टैक्स छुपाना नहीं है, बल्कि उसे कैसे भरा जाता है, मुझे इस बात का भी पूरा ज्ञान है। मुझसे संबंधित कंपनियों ने भी समय-समय पर टैक्स भरा है। बावजूद इसके राजनीतिक द्वेष की भावना से ये रेड की कार्रवाई की जा रही है। इस विषय में मुझे कुछ नहीं बोलना है। मैं भी एक नागरिक हूँ, लेकिन मुझे एक बात का दुख है कि मेरी जिन बहनों की 35 से 40 साल पहले शादी हो चुकी है, जो अपने सांसारिक जीवन में व्यस्त है, उन पर भी रेड डाली गई है। मुंबई में नशे से जुड़े खेल का दायरा बढ़ता जा रहा है। माया नगरी के अनेक सेलिब्रिटी रडार पर आ चुके हैं। अन्य राज्यों से ही नहीं, विदेशों से भी कड़ियां जुड़ती जा रही है। इसी क्रम में गुरुवार को पुलिस की एंटी नारकोटिक्स सेल ने भारी मात्रा में ड्रग्स बरामद किया है। ये कार्रवाई मुंबई के डोंगरी इलाके में की गई, जिसमें दो आरोपियों को 5 किलो हेरोइन के साथ गिरफ्तार किया गया है। इस हेरोइन की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत लगभग 15 करोड़ रुपए है।
जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश के रतलाम से लेकर राजस्थान के चित्तौड़गढ़ के प्रतापगढ़ जिले तक अफीम की पैदावार की जाती है। फिलहाल मामले की छानबीन के लिए एंटी नारकोटिक्स सेल की एक टीम बिहार और राजस्थान में मौजूद है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर यह कार्रवाई की है। उन्हें जानकारी मिली थी कि राजस्थान के चित्तौड़गढ़ के पास प्रतापगढ़ से हीरोइन ड्रग की डिलीवरी मुंबई में की जा रही है, जिसके बाद से चार संदिग्ध लोगों पर नजर रखी जा रही थी, जिसमें से बीती रात दो लोगों को डोंगरी इलाके से गिरफ्तार किया है। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर हिंसा की आंच दूसरे राज्यों तक भी पहुंच रही है। तमाम विपक्षी पार्टियां मामले को लेकर यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार पर हमलावर है। इन सबके बीच महाराष्ट्र की सत्तारूढ़ महाविकास आघाड़ी सरकार ने लखीमपुर खीरी में हुई घटना के विरोध में महाराष्ट्र में 11 अक्टूबर को बंद का ऐलान किया है। राज्य कैबिनेट की बैठक में भाजपा शासित उत्तर प्रदेश का जिक्र किया गया, जबकि मंत्रियों ने किसानों की मौत पर दुख जताया और उनके सम्मान में दो मिनट का मौन रखा। बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने की। मुख्यमंत्री कार्यालय ने बैठक के बाद कहा कि राज्य कैबिनेट ने प्रस्ताव पारित कर घटना में किसानों की मौत पर दुख जताया। राकांपा अध्यक्ष और जल संसाधन मंत्री जयंत पाटिल ने कहा कि लखीमपुर खीरी हिंसा के विरोध में एमवीए ने 11 अक्टूबर को राज्यव्यापी बंद का आह्वान किया है। हम लोगों से अपील करते हैं कि वे बंद में शामिल हो। उन्होंने कहा कि केंद्र की भाजपा नीत सरकार किसानों को कुचलना चाहती है और इसके खिलाफ प्रदर्शन करना जरूरी है। हिंसा में मारे गए किसानों को जल्द से जल्द यूपी सरकार न्याय दिलाए, इसीलिए हमने एक दिन के बंद का ऐलान किया है। सरकारी और निजी संस्थानों के सहयोग से वर्ष 2025 तक मुंबई को पूरी तरह से टीबी मुक्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसके लिए बीएमसी ने मुंबई के तिरालीस बड़े निजी अस्पतालों की मदद लेने का निर्णय लिया है। बीएमसी के अतिरिक्त आयुक्त सुरेश काकानी ने कहा कि जिस तरह से कोरोना को मात दी गई है, उसी तरह टीबी को भी हराया जा सकता है। कोरोना महामारी शुरू होते ही बीएमसी प्रशासन और निजी अस्पतालों ने आपसी सहयोग को मजबूत किया है। इसके अच्छे नतीजे भी सामने आए हैं। संक्रमित मरीजों की संख्या अधिक होने के बाद भी बेहद ही कम समय में कोरोना को नियंत्रित करने में सफलता मिली है। कोरोना महामारी से निपटने के लिए बीएमसी ने तिरालीस निजी अस्पतालों के साथ मिलकर काम किया था। अब टीबी से निजात पाने के लिए इन तिरालीस निजी अस्पतालों की मदद ली जाएगी। साल 2025 के लक्ष्य को पूरा करने के लिए बीएमसी ने निजी अस्पतालों के साथ ऑनलाइन मीटिंग भी की। काकानी के अनुसार आशातीत सफलता की उम्मीद है। हम नियोजित ढंग से कदम दर कदम आगे बढ़ेंगे और प्रदेश को टीबी मुक्त करेंगे। जिला परिषद के उपचुनाव परिणामों में प्रदेश में राजनीतिक हलचल तेज कर दी है। नतीजों में जहां बीजेपी पहले नंबर पर रही, वहीं पंचायत समितियों के चुनाव में कांग्रेस नंबर वन रही। उपचुनाव के नतीजे मंगलवार की सुबह 10 बजे आने लगे और शाम तक पूरी तस्वीर साफ हो गई। जिला परिषद की खाली हुई पचासी सीटों में से 22 सीटों पर बीजेपी ने बाजी मारी, जबकि कांग्रेस को 19, एनसीपी को 15 सीटें मिली। शिवसेना को 12 और अन्य ने 17 सीटों पर जीत हासिल की।
यहाँ शिवसेना तीसरे नंबर पर चली गई। वहीं पंचायत समितियों के 144 सीटों पर कांग्रेस और बीजेपी के बीच भले ही आमने सामने की चुनौती हो, पर अन्य व निर्दलीयों ने दोनों राष्ट्रीय दलों के बीच बाजी मार ली। चुनाव नतीजों ने एक तस्वीर साफ कर दी है कि महाविकास आघाड़ी सरकार के घटक दलों को अलग अलग चुनाव लड़ने में ही भलाई है। एक बैनर के नीचे तीनों चुनाव लड़ेंगे तो बीजेपी इन्हें चारों खाने चित कर देगी। इसलिए आने वाले स्थानीय चुनाव में महाविकास आघाड़ी सरकार के घटक दल अलग अलग चुनाव लड़ेंगे।
आज नवरात्र का पहला दिन है। पूरा देश मां की आराधना में लीन है, लेकिन आतंकियों ने घाटी को फिर लहूलुहान किया है। श्रीनगर के संगाम ईदगाह इलाके में गैर स्थानीय दो शिक्षकों पर फायरिंग की गई। दोनों शिक्षकों की मौत हो गई है। उधर प्रतिबंधित पटाखों के बाजार में बिकने के मामले को सुप्रीम कोर्ट ने गंभीरता से लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने दो टूक कहा है कि हमारे आदेश का पालन किया जाना चाहिए। तो लखीमपुर खीरी जिले में रविवार को हुई हिंसा पर सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार से एफआईआर, आरोपी और गिरफ्तारी को लेकर स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। इस बीच केंद्र सरकार ने 19 मंत्रालयों का डेटा सामने रखते हुए सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि सरकारी नौकरियों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की मौजूदगी अब भी पर्याप्त नहीं है। बड़ी जानकारी यह भी है कि प्रधानमंत्री को मिले उपहारों और स्मृति चिन्हों की ऑनलाइन नीलामी का आज अंतिम दिन है। तो देश भर की इन पांच ताज़ा तरीन और बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
श्रीनगर के संगाम ईदगाह इलाके में गैर स्थानीय दो शिक्षकों पर फायरिंग की गई। दोनों शिक्षकों की मौत हो गई है। इनमें से एक प्राचार्य सतिंदर कौर और दूसरे शिक्षक दीपक चंद है। दोनों वर्तमान में अलोच्छोई बाग के रहने वाले थे। स्कूल के अंदर हमलावरों ने उनके ऊपर ताबड़तोड़ फायरिंग की। कुछ चश्मदीदों ने बताया कि दो से तीन लोग स्कूल आए। उन्होंने स्कूल की प्राचार्य और टीचर के सिर से गोली सटाकर ताबड़तोड़ गोलियां चलाई। तीनों आतंकी बताए जा रहे हैं। यह स्कूल हायर सेकेंडरी स्कूल है। दोनों टीचरों को कई दिनों से टारगेट किया जा रहा था। पाँच दिनों के अंदर आम नागरिकों की हत्या की यह सातवीं घटना है। मंगलवार को श्रीनगर में आतंकियों ने बिंद्रू मेडिकेट के मालिक एम एल बिंद्रू की गोली मारकर हत्या कर दी थी। इसके बाद एक मजदूर की गोली मारकर हत्या की गई थी। हमलावर लगातार इसी एरिया में हमला कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि शायद लगातार रेकी करके लोगों को मारा जा रहा है और पूरे इलाके में पहले से लोगों को चुना गया है कि किस किस को और किस तरह से मारना है। आतंकियों की तलाशी के लिए इलाके में घेराबंदी की गई है। प्रतिबंधित पटाखों के बाजार में बिकने के मामले को सुप्रीम कोर्ट ने गंभीरता से लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ग्रीन पटाखे की आड़ में पटाखा निर्माताओं की तरफ से प्रतिबंधित केमिकल का इस्तेमाल किया जा रहा है। हमारे आदेश का पालन किया जाना चाहिए। पटाखे बाजार में खुलेआम बेचे जा रहे हैं और लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। हम जानना चाहते हैं कि अगर प्रतिबंध है तो वे बाजारों में कैसे उपलब्ध है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमने पटाखे बैन पर जो आदेश पारित कर रखा है उसका प्रत्येक राज्य पालन करे। बेंच ने कहा कि उत्सव मनाने का मतलब यह नहीं है कि ऊंची आवाज़ वाले पटाखे चलाए जाए।
उत्सव फुलझड़ी चलाकर या बिना शोर के भी हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने तीन नवजात शिशुओं की ओर से उनके पेरेंट्स की अर्जी पर यह फैसला दिया है। 24 नवंबर 2015 को पेरेंट्स ने प्रदूषण के कारण इन शिशुओं के ब्रेन का विकास न होने की दलील देते हुए पूरे देश में पटाखे बैन करने की याचिका दी थी। तय लिमिट में आवाज़ और धुएं वाले पटाखों को ही कोर्ट ने ग्रीन यानी इको फ्रेंडली माना है, जिनमें नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड की कम मात्रा ही इस्तेमाल होती है। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई 26 अक्टूबर के लिए टाल दी है। लखीमपुर खीरी जिले में रविवार को हुई हिंसा पर सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार से एफआईआर आरोपी और गिरफ्तारी को लेकर स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। कल यानी 8 अक्टूबर को फिर सुनवाई होगी। लखीमपुर कांड में चार किसानों समेत कुल आठ लोगों की मौत हो गई थी। आरोप है कि केंद्रीय मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा की गाड़ी से किसानों को कुचला गया। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल ने उच्चतम न्यायालय द्वारा लखीमपुर खीरी हिंसा मामले का स्वतः संज्ञान लिए जाने के बाद प्रधान न्यायाधीश को बुधवार को धन्यवाद दिया और कहा कि भारत की अदालतें न्याय का मंदिर है, जो बेजुबान लोगों का विश्वास बहाल कर सकती है। कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल ने इस पर ट्वीट किया है कि मामले का स्वतः संज्ञान लेने के लिए प्रधान न्यायाधीश का धन्यवाद। यह समय की आवश्यकता है। यह और भारत की अदालतें न्याय का मंदिर है, जो अक्सर अनाथ महसूस करने वाले बेजुबान लोगों का विश्वास बहाल कर सकती है। सिब्बल के ट्वीट के जवाब में कांग्रेस नेता एवं वकील विवेक तनखा ने कहा कि हाँ कपिल जी, इस तरह की बर्बरता के बाद अगर कोई कार्रवाई नहीं होती है तो यह हमारे लोकतंत्र और न्याय वितरण प्रणाली पर धब्बा है। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से पूछा था कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के कर्मचारियों को पदोन्नति में आरक्षण देने के फैसले को उचित ठहराने के लिए उसने किस तरह के कदम उठाए हैं। पीठ ने कहा था कि यदि किसी नौकरी के विशेष संवर्ग में एससी और एसटी को पदोन्नति में आरक्षण को न्यायिक चुनौती दी जाती है तो सरकार को इसे इस आधार पर उचित ठहराना होगा कि किसी विशेष संवर्ग में उनका अपर्याप्त प्रतिनिधित्व है और कोटा प्रदान करने में समग्र प्रशासनिक दक्षता पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ेगा। जवाब में केंद्र सरकार ने 19 मंत्रालयों का डेटा सामने रखते हुए सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि सरकारी नौकरियों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की मौजूदगी अब भी पर्याप्त नहीं है। हकीकत यह है कि करीब 75 साल बाद भी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लोगों को योग्यता के उस स्तर पर नहीं लाया जा सका है जिस पर अगाड़ी जातियां है। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने बेंच से कहा कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से संबंधित लोगों के लिए समूह ए श्रेणी की नौकरियों में उच्च पद प्राप्त करना अधिक कठिन है और अब समय आ गया है जब शीर्ष अदालतों को रिक्त पदों को भरने के लिए एससी, एसटी और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए कुछ ठोस आधार देना चाहिए।
प्रधानमंत्री को मिले उपहारों और स्मृति चिन्हों की ऑनलाइन नीलामी का आज अंतिम दिन है। शाम पाँच बजे नीलामी बंद हो जाएगी। अभी तक चल रही नीलामी में बेस कीमत में सबसे अधिक बोली गदा की गई है। इसकी 200 गुना अधिक बोली लग चुकी है। गदा की बेस कीमत 2500 रुपये रखी गई थी। अब इसकी बोली पाँच लाख पहुंच गई है, यानी 200 गुना अधिक बोली गई है। बोली में चौवन लोग शामिल हो चुके हैं। वहीं दूसरे नंबर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की प्रतिरूप की बोली गई है। इसकी बेस कीमत पंद्रह सौ रुपये थी और बोली ढाई लाख पहुंच चुकी है, यानी एक सौ सड़सठ गुना अधिक है। बोली में संतावन लोग शामिल हो चुके हैं। हालांकि सबसे अधिक बोलीदाताओं वाले उपहार में नंबर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की प्रतिरूप भी शामिल है। इसके अलावा भगवान राम, लक्ष्मण, सीता और हनुमान की मूर्ति के लिए भी सात लोगों ने बोली लगाई है। इनकी बोली सत्रह गुना अधिक गई है। राम, लक्ष्मण, सीता और हनुमान की मूर्ति और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की प्रतिरूप दोनों उपहारों के लिए सबसे अधिक बोलीदाता शामिल हुए हैं। इस नीलामी में सबसे अधिक बेस कीमत वाला उपहार टोक्यो ओलंपिक 2020 में गोल्ड मेडल जीतने वाले नीरज चोपड़ा द्वारा प्रधानमंत्री को सौंपा गया भाला है। इसकी बेस कीमत एक करोड़ रुपए रखी गई है।
दुनिया भर की पांच बड़ी खबरों में आज दो खबरें पाकिस्तान से और दो अमेरिका से है। दक्षिण पश्चिम पाकिस्तान में तेज भूकंप से 11 लोगों की मौत हो गई और 200 से अधिक लोग घायल हैं। राहत और बचाव कार्य जारी है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के चीफ लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को प्रमोशन देकर पेशावर कोर का कमांडर बनाया गया है। उन्हें अगला सेना प्रमुख बनाया जा सकता है। इसी बीच अमेरिका में फेडरल जज ने टेक्सास में विवादित गर्भपात कानून पर अस्थायी रोक लगा दी है। जज ने इस कानून पर अस्थायी रोक बिडेन सरकार के अनुरोध के बाद लगाई है। तो फेसबुक की पूर्व डेटा वैज्ञानिक फ्रांसिस हॉगेन ने अमेरिकी कांग्रेस से कहा है कि फेसबुक का मंच बच्चों और किशोरों को नुकसान पहुंचा रहा है, विभाजन को बढ़ावा दे रहा है और हमारे लोकतंत्र को कमजोर कर रहा है। इसे रोकना जरूरी है। वहीं ब्रिटेन में एक हैरतअंगेज मामला सामने आया है। व्हाट्सएप ग्रुप पर चर्चा के बाद जान देने वालों की कड़ियां जुड़ती जा रही है। तो दुनिया भर की इन पांच खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। दक्षिण पश्चिम पाकिस्तान में तेज भूकंप से लोगों में दहशत है। इसकी तीव्रता ने दूर दराज के पहाड़ी इलाके में कोयले की खदानों और मिट्टी के घरों को थर्रा दिया। कम से कम 20 लोगों की मौत हो गई और 200 से अधिक लोग घायल हैं। क्षेत्र के उपायुक्त सुहैल अनवर शाहीन ने बताया कि मृतक संख्या बढ़ने की आशंका है, क्योंकि दूर दराज के पहाड़ी इलाके में अभी तलाश एवं बचाव अभियान चल रहा है। अमेरिका के भूगर्भीय सर्वेक्षण के अनुसार भूकंप की तीव्रता 5.7 मापी गई है।
और इसका केंद्र बलूचिस्तान प्रांत में हरनाई से 14 किलोमीटर दूर उत्तर पूर्वोत्तर में 20 किलोमीटर की गहराई पर था। शाहीन ने स्थानीय कोयला खनिकों से मिली जानकारी के आधार पर बताया कि कम से कम चार लोगों की मौत कोयले की खदान ढहने से हो गई। हादसे के समय वे उसमें काम कर रहे थे। उन्होंने बताया कि प्रांतीय राजधानी क्वेटा से करीब 100 किलोमीटर दूर यह इलाका कोयला खदानों से भरा हुआ है। ऐसे में मरने वालों की संख्या बढ़ने की आशंका है। इस क्षेत्र की अधिकांश आबादी मिट्टी के घरों में रहती है। इनमें से कई घर ढह गए। बचाव कार्य जारी है। सबसे अधिक प्रभावित इलाकों तक पहुंचने में अभी कई घंटे का वक्त लग सकता है। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के chief lieutenant general Faiz Hameed काफी दिनों से सुर्खियों में बने हुए हैं। अब उन्हें प्रमोशन देकर पेशावर कोर का कमांडर बनाया गया है। खबरें यह भी है कि फैज हमीद को पाकिस्तानी आर्मी का अगला प्रमुख बनाया जा सकता है। अब ऐसा हुआ तो आईएसआई के पूर्व प्रमुख और अब Peshawar corps commander lieutenant general Faiz Hameed अपने साथी बलूच रेजिमेंट के सीनियर जनरल कमर जावेद बाजवा को 2022 में पाकिस्तान सेना के अगले प्रमुख के रूप में रिप्लेस कर सकते हैं। पाक आर्मी चीफ जनरल बाजवा के नवंबर 2022 में पाकिस्तान सेना प्रमुख के रूप में अपने छह साल के असाधारण कार्यकाल को पूरा करने की उम्मीद है। रिपोर्ट में कहा गया है कि फैज हमीद को पेशावर कोर कमांडर इसलिए बनाया गया है क्योंकि पाकिस्तानी सेना प्रमुख के पद के दावेदारों के लिए कम से कम एक साल के लिए किसी कोर स्तर के फॉर्मेशन की कमान होना अनिवार्य है। पड़ोसी देश अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के मद्देनजर इसे महत्वपूर्ण पद माना जा रहा है। अमेरिका में फेडरल जज ने टेक्सास में विवादित गर्भपात कानून पर अस्थायी रोक लगा दी है। जज ने इस कानून पर अस्थायी रोक बिडेन सरकार के अनुरोध के बाद लगाई। पूरे अमेरिका में इस कानून का विरोध हो रहा था। टेक्सास में 1 सितंबर को लागू किए गए इस कानून के तहत लगभग हर तरह के गर्भपात पर रोक लग गई थी। इस कानून के मुताबिक भ्रूण में दिल की धड़कन के पाए जाने के बाद गर्भपात कराने पर मनाही है। फेडरल जज ने अपना फैसला सुनाते हुए इस संवैधानिक अधिकार पर हमला बताया है। धड़कन का पता अमूमन गर्भ के छठे हफ्ते में चलता है, लेकिन कई मामलों में इस अवधि तक महिलाओं को पता नहीं चल पाता है कि वो गर्भवती है। इस कानून में बलात्कार के मामलों से हुए गर्भधारण के लिए भी कोई छूट नहीं है। पूरे देश में इस कानून का विरोध हो रहा है। बिडेन सरकार ने डिस्ट्रिक्ट जज रॉबर्ट पिटमैन से अनुरोध किया था कि इस कानून को लागू होने से रोका जाए, क्योंकि यह अमेरिकी संविधान के खिलाफ है। टेक्सास प्रशासन चाहे तो इस रोक के खिलाफ अपील कर सकता है।
फेसबुक की पूर्व डेटा वैज्ञानिक फ्रांसिस हॉगैन का मानना है कि फेसबुक का मंच बच्चों और किशोरों को नुकसान पहुंचा रहा है, विभाजन को बढ़ावा दे रहा है और हमारे लोकतंत्र को कमजोर कर रहा है। कंपनी का नेतृत्व जानता है कि फेसबुक और इंस्टाग्राम को कैसे सुरक्षित बनाया जाए, लेकिन वे आवश्यक परिवर्तन नहीं करेंगे क्योंकि उन्होंने लोगों से अधिक अपने लाभ को तरजीह दी है। उन्होंने अमेरिकी संसद में कहा कि सख्त सरकारी निरीक्षण से ही बच्चों को हो रहे नुकसान से लेकर राजनीतिक हिंसा को भड़काने से लेकर गलत सूचनाओं को बढ़ावा देने के मुद्दों को हल किया जा सकता है। हॉगैन आयोवा की सैंतीस वर्षीय डेटा विशेषज्ञ है। उन्होंने कंप्यूटर इंजीनियरिंग में स्नातक डिग्री और हार्वर्ड से बिजनेस में मास्टर डिग्री ली है। फेसबुक के लिए काम करने से पहले पंद्रह साल तक उन्होंने गूगल, पिंटरेस्ट और येल्प सहित कई टेक कंपनियों में काम किया। उन्होंने आरोप लगाया कि आंतरिक शोध में कुछ किशोरों को नुकसान पहुंचने की बात सामने आई थी, लेकिन इसके बावजूद इंस्टाग्राम बदलाव करने में विफल रहा और नफरत एवं गलत सूचना फैलाने के खिलाफ सार्वजनिक लड़ाई में भी खरा नहीं उतर पाया। ब्रिटेन के पोर्टलैंड में 20 साल की एमी स्प्रिंगर नाम की लड़की की लाश मिली। पारिवारिक स्थितियां ऐसी रही कि वह हमेशा डिप्रेशन में थी। मौत से कुछ हफ्ते पहले तक उसके स्वास्थ्य में सुधार महसूस किया गया था, लेकिन फिर एक व्हाट्सएप ग्रुप पर चर्चा के बाद उसने अपनी जान दे दी। पुलिस ने जब मामले की जांच करनी शुरू की तो उन्हें अजीबोगरीब घटनाएं मिलने लगी। उन्हें इस केस से जुड़ा हुआ एक व्हाट्सएप ग्रुप भी मिला जिसे एमी ने ज्वाइन कर रखा था। इस ग्रुप में आत्महत्या के कुछ बेहतर तरीकों को लेकर चर्चा हो रही थी। पुलिस को एमी स्प्रिंगर के अलावा तीन और लोगों की लाश भी मिलने की जानकारी मिली। जब इसकी भी जांच की गई तो पता चला कि एमी की ही तरह इन लोगों ने भी आत्महत्या की थी। ये सभी एक ही व्हाट्सएप ग्रुप के सदस्य थे। एमी स्प्रिंगर के साथ इन लोगों ने भी व्हाट्सएप ग्रुप पर सुसाइड के तरीकों पर चर्चा की थी। इसके बाद ही इनके मरने की सूचना पुलिस को मिली। सभी आत्महत्याओं के तार जुड़े हुए देखकर पुलिस भी हैरान है। मरने वाले सभी लोगों ने आत्महत्या की और इससे जुड़े तरीके पहले ग्रुप पर डिस्कस कर चुके थे। तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।